देखो nios के काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एडमिशन के टाइम TOC के लिए अप्लाई किया था और जब उनका रिजल्ट आया है तो रिजल्ट में उनका TOC वाला सब्जेक्ट दिख नहीं रहा है। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कमेंट भी कर रहे थे और मोस्टली जो है देखो ये प्रॉब्लम क्यों आती है, रीज़न क्या है, ये यहाँ पे आप समझ लो। इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो और बना के दिया था, अगर आप लोग का TOC वाला सब्जेक्ट रिजल्ट में Show नहीं हो रहा है तो उस केस में आपको क्या-क्या चेक करना है, ये फाइनल वीडियो मैं आप लोग के लिए बना रहा हूँ ताकि आप लोग को जो दिक्कत हो रही है, ठीक है, उसको अच्छे से आप समझ लो कि दिक्कत क्यों हो रही है। उसके बाद आप लोग को सोल्यूशन क्या है आपके पास, आप क्या कर सकते हो जिसकी वजह से आप लोग का TOC वाला सब्जेक्ट जो है आपके रिजल्ट में आ जाए, वो हम इस वीडियो में समझ लेंगे। तो यहाँ पे हम एक केस को समझेंगे स्टूडेंट्स के हिसाब से, ठीक है, क्योंकि हमारे पास काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको TOC के सब्जेक्ट ऐड नहीं हुए हैं उनके रिजल्ट में, कनेक्ट में है। देखो काफ़ी सारे के मैंने करवा दिए हैं, काफ़ी सारे के हो नहीं पाए हैं, ठीक है। मैं गया भी था और मैंने डॉक्यूमेंट भी सारे जमा करा दिए उनके, तब भी उनका नहीं हुआ है, ठीक है। तो रीज़न आप लोग समझ लो कि आप लोग का TOC का जो सब्जेक्ट है वो ऐड क्यों नहीं होके आया है और कितना टाइम लगता है TOC वाला सब्जेक्ट ऐड होने में, और टाइम अगर निकल गया है, ऐड होके नहीं आया है, तो उस केस में आपको क्या करना है, इस वीडियो में आप लोग समझ लो। तो यहाँ पे आप देख लो एक स्टूडेंट्स है जिन्होंने TOC के लिए अप्लाई कर रखा है। ये देखो, मैं आपको ये दिखा देता हूँ। ये देखो बिजनेस स्टडीज़ और अकाउंटेंसी में इन्होंने TOC ले रखा है। अब देखो जब आप TOC के लिए अप्लाई करते हो तो ये चीज़ ध्यान रखना, जिस भी सब्जेक्ट के TOC के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उस सब्जेक्ट में आप लोग का थर्टी थ्री परसेंट होना कंपलसरी है, ठीक है। जैसे कि इन्होंने बिजनेस स्टडीज़ किया है तो बिजनेस स्टडीज़ में इनके थर्टी थ्री परसेंट से ऊपर है और अकाउंटेंसी में भी इनके थर्टी थ्री परसेंट से ऊपर है। एक चीज़ और ध्यान रखना, अगर आप जिस सब्जेक्ट का TOC ले रहे हो और उस सब्जेक्ट का मतलब कि थ्योरी और प्रैक्टिकल भी था, तो थ्योरी में आपको अलग से थर्टी थ्री परसेंट लेके आना है और प्रैक्टिकल में आपको अलग से थर्टी थ्री परसेंट लाना है, तब जाकर आप लोग का TOC होगा, ठीक है। सबसे पहला कंडीशन ये देख लेना, अगर आपने कोई इसमें गड़बड़ कर रखी हो तो। तो इन्होंने दो सब्जेक्ट का TOC ले रखा है, ठीक है। अब इनका हम रिजल्ट निकाल के दिखाते हैं आपको। टोटल सब्जेक्ट देख लो पाँच है, बिजनेस स्टडीज़ और अकाउंटेंसी का इन्होंने TOC ले रखा है। तो इनका हम रिजल्ट निकालते हैं एक बार। यहाँ पे देख लो, इनके सिर्फ तीन सब्जेक्ट Show हो रहे हैं, TOC वाला सब्जेक्ट इनका Show नहीं हो रहा है। अब देखो TOC का सब्जेक्ट Show न होने के काफ़ी सारे रीज़न है। सबसे पहले रीज़न समझ लो, और इनमें से कोई भी अगर आपको लगता है कि आपने इनमें से कोई एक रीज़न है आपके उसमें, तो आपका TOC सब्जेक्ट जो है रिजल्ट में नहीं आएगा। पहला रीज़न आप लोग यहाँ पे समझ लो। तो TOC सब्जेक्ट ना आने का सबसे पहला रीज़न ये है, अगर आप जिस भी सब्जेक्ट का टीओसी लिए हो उस सब्जेक्ट में आपका थर्टी थ्री परसेंट से मार्क्स कम है, ठीक है, या फिर उस सब किसी सब्जेक्ट के ऐसा कोई सब्जेक्ट है जिसका टीओसी लिए हो जिसमें प्रैक्टिकल भी था, अगर प्रैक्टिकल में कम मार्क्स है, पासिंग मार्क्स थर्टी परसेंट नहीं है, थर्टी थ्री परसेंट, तो उस केस में भी टीओसी का सब्जेक्ट आपके उसमें नहीं आएगा। सबसे पहला रीज़न यही है कि आपका थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स नहीं होगा टीओसी वाले सब्जेक्ट में, तो उस केस में टीओसी का सब्जेक्ट जो है आप लोग का नहीं दिखेगा आपके रिजल्ट में जब रिजल्ट आएगा। तो पहला ये है। दूसरा यहाँ पे देख लो, टीओसी आप लोग का जो फेल वाला मार्कशीट है ना, वो आप लोग को अपने रीजनल सेंटर भेजना होता है ऑन टाइम, ठीक है। यहाँ पे देखो ये क्या लिखा हुआ है, for availing the facility of TOC submit your original fail marksheet without lamination to NIOS regional centre Prayagraj within ten days. यानी कि आपको अपने रीजनल सेंटर दस दिनों के अंदर अंदर आपको अपना मार्कशीट जो होता है ओरिजिनल वाला, फेल वाली जो होती है मार्कशीट, वो आपको भेजनी होती है, ठीक है। और ये दस दिनों के अंदर अंदर भेजना होता है जब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है तो। तो अगर आपने टाइम से मार्कशीट नहीं भेजे थे, जैसे कि कई बार क्या होता है ना कि आप लोग को मार्कशीट जल्दी मिलती नहीं है, तो उस केस में ना आप लोग को क्या करना होता है कि अगर आप लेट मार्कशीट भेज रहे हो तो उस केस में आप लोग को लेट फ़ीस भी पेमेंट करनी पड़ती है। बिना लेट फ़ीस पे किए हुए आप लोग जो है मार्कशीट भेजोगे तो वो कंसीडर नहीं होगी, ठीक है, वो एक्सेप्ट नहीं करेगी एनआईओएस, और ना ही आपके रिजल्ट में जो है टी ओ एस वाले सब्जेक्ट आएंगे। तो दूसरा ये है कि आपको मार्कशीट टाइम से भेजना होता है, एडमिशन कंफर्म होने के दस दिनों के अंदर अंदर अपने रीजनल सेंटर पे बिना लेमिनेशन वाली मार्कशीट आप लोग को ओरिजिनल वाली भेजनी होती है। दस दिनों के अंदर आप नहीं भेज पाते हो तो उस केस में आप लोग को पेमेंट करना होता है इस सर्विस के थ्रू। यहाँ पे आप लोग को ये देखो टी ओ सी लेट फीस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको पेमेंट करना होता है, उसके बाद ही आप लोग का जो है टी ओ सी वाला सब्जेक्ट आता है, ठीक है। तो दूसरा रीज़न ये है कि अगर आपने लेट भेजे हो और लेट फीस नहीं दिए हो तो उस वजह से भी आप लोग का जो है टी ओ सी वाला सब्जेक्ट नहीं आ सकता है, ठीक है। हो सकता है कि रिजल्ट में आपको शो ना करे टी ओ सी वाला सब्जेक्ट, ठीक है। मेनली रीज़न यही है। अब आप लोग सॉल्यूशन समझ लो यहाँ पे कि आपको करना क्या है अगर आपका टीओसी का सब्जेक्ट शो नहीं हो रहा है तो। तो इनमें से सबसे पहले देख लेना कि आपने गलती क्या किया है, ठीक है। गलती को डिफाइन करो, ठीक है, और पता करो कि आपने गलती क्या की हो। अगर आपने मार्कशीट जो है लेट भेजे हो, ओरिजिनल वाली भेज चुके हो, तो अगर आपका पॉसिबल पॉसिबिलिटी है जाने के, ठीक है, जहाँ भी भेजे हो तो वहाँ पे जाकर अपनी मार्कशीट को सबसे पहले कलेक्ट कर लो। जहाँ भी आपने मार्कशीट ऑर्डर मतलब बाई पोस्ट भेजे हो ओरिजिनल वाली, सबसे पहले जाकर वहाँ से कलेक्ट कर लो। कलेक्ट करने के बाद लेट फीस यहाँ से पे करो, ठीक है। किस कंडीशन में, अगर आपने अपनी मार्कशीट जो है दस दिनों के अंदर नहीं भेजे थे एडमिशन कंफर्म होने के बाद तो, तो जहाँ भी आपने मार्कशीट भेजे हो वहाँ से सबसे पहले मार्कशीट को कलेक्ट करो, फिर उसके बाद यहाँ से पेमेंट करो, लेट फ़ीस पर भरो। यहाँ पे ये लेट फ़ीस मार्कशीट के साथ आपको रीजनल सेंटर जमा कराना है। खुद से जाकर जमा करा सकते हो तो करा दो, नहीं तो बाई पोस्ट जो होता है लिफाफे में डाल के मार्कशीट और मार्कशीट के अंदर ही इसकी जो फ़ीस रिसिप्ट आप निकालोगे वो डाल देना है। फिर आप लोग का जो है सात से चौदह दिन के अंदर अंदर टीओसी वाला सब्जेक्ट आ जाएगा। पहला कंडीशन ये है। दूसरा कंडीशन देखो, अगर आपने मार्कशीट जो है लेमिनेशन वाली भेजी है तो मार्कशीट वापस लेके आओ, ठीक है। मार्कशीट आपको जैसे कि लेमिनेशन वाली है तो उस पर से लेमिनेशन हटवाओ जाकर, ठीक है। साइबर कैफ़े पे हट जाता है, वो हटा देंगे, या खुद से हटा सकते हो तो खुद से हटा लेना, ठीक है। तीसरा कंडीशन, अगर आपने मार्कशीट भेज दी हो और आपका जाना पॉसिबल नहीं है मार्कशीट को कलेक्ट करना करने के लिए, तो उस केस में क्या करो कि आप लोग जो है जिस भी स्कूल से आपने एग्ज़ाम दिए थे और फेल हुए थे उस स्कूल से जाकर अपनी डुप्लीकेट मार्कशीट निकलवा लो, ठीक है। कई बार क्या होता है कि आप लोग को जब आपकी मार्कशीट खो जाती है ना तो स्कूल वाले आप लोग को डुप्लीकेट मार्कशीट निकलवाने में हेल्प करते हैं आप लोग की। तो स्कूल जाकर अपनी डुप्लीकेट मार्कशीट निकाल लो, उसके बाद जो है लेट फ़ीस पे करो और उसके बाद अपनी डुप्लीकेट मार्कशीट को और लेट फ़ीस की जो रिसिप्ट है उसको दोनों को अटैच करके रीजनल सेंटर जमा करा दो, ठीक है। अब देखो मेरे पास काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। काफ़ी सारे देखो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका टीओसी के रिगार्डिंग मैंने हेल्प किया है, ठीक है, और काफ़ी के रिजल्ट मतलब ऐड भी हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं मेरे पास, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका मैंने टीओसी ऐड करवाया है, ठीक है, और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जिनका नहीं हुआ है। क्लियरली बोल रहा हूँ मैं, झूठ नहीं बोल रहा हूँ। उनके एक डेढ़ महीने हो गए हैं, उनके मतलब कि हुए नहीं अभी तक, ठीक है। तो गलती मेरी नहीं है, देखो आप जो मुझे सर्विस की फ़ीस दे रहे हो वो मैं सर्विस आपको दे रहा हूँ, ठीक है। और मैं आपसे पहले ही पूछ रहा हूँ कि आपने मार्कशीट भेजे हो कि नहीं भेजे हो, मार्कशीट आपने टाइम से भेजे हो कि नहीं भेजे हो। मैं पहले ही कह देता हूँ, अगर आपने भेजे हो तो निफ़िक्र रहो, यानी कि टेंशन फ्री रहो, आप लोग की जो टी ओ सी वाले सब्जेक्ट हो जल्द से जल्द ऐड हो जाएगी सात से चौदह दिन के अंदर अंदर। अगर आपने देखो मार्कशीट भेजे नहीं हो, लेट भेजे हो या अच्छे कंडीशन में नहीं भेजे हो, तो उस केस में फिर टी ओ सी वाला सब्जेक्ट आपका मतलब जो है रिजल्ट में आना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपका मतलब जो है सब्जेक्ट मतलब ऐड नहीं होगा, ऐड हो जाएगा। आप मतलब कि जो चीज़ें मैंने आपको बताया हूँ उसको फॉलो करो, ठीक है। जो चीज़ें आप लोग को मैं बता रहा हूँ वो फॉलो करो। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को मैं बता रहा हूँ। अब दिक्कत क्या है ना, देखो पहले आप लोग सारी चीज़ें कर लेते हो, ठीक है, पहले कोई आपको अच्छे से लूट लेता है, उसके बाद आप मेरे पास आते हो, ठीक है। ये मैंने जितने भी स्टूडेंट्स देखे वो ऑलरेडी बताते हैं मुझे कि मुझे पहले ही किसी ने बहुत बड़ा चूना लगा दिया है, ठीक है। मैं कहता हूँ आओ भाई, मेरी जो फ़ीस है ढाई सौ है, दो सौ है, सौ रुपये फ़ीस जो है वो दो, मैं आप लोग को हेल्प करता हूँ।
तो वो क्या करते हैं पहले ही मतलब जो अब मैं नाम नहीं लूँगा किसी का, पहले क्या करते हैं कि वो बड़े बड़े जो लोग हैं, ठीक है, जो फेमस लोग हैं उनसे अपना अच्छे से कटवा लेते हैं, ठीक है, लुटवा लेते हैं अपने आप को, उसके बाद मेरे पास आते हैं, ठीक है। अब कंडीशन यही है कि देखो जो फ़ीस आप लोग से वो ले रहे हैं, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग उनको बोलो कि वो काम करके भी दे, ठीक है। मेरे को तो देखो आप कुछ भी बोल सकते हो, गाली भी दे दे सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो मुझे काम है, ठीक है, मैं अपने काम को सही से करता हूँ और मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग क्या कह रहे हैं मेरे बारे में। हाँ देखो, अगर मेरे सर्विस की वजह से अगर आपका काम नहीं हो पा रहा है तो उस केस में रिफ़ंड के लिए मैं पूरा जिम्मेदार हूँ, रिफ़ंड दूंगा। लेकिन आपने गलती किए हो, मैंने आपसे पूछा भी, आप गलती मतलब मान नहीं रहे हो और उसके बाद आप मुझसे कह रहे हो कि रिफ़ंड दो, तो मैंने तो सर्विस आपको दे दिया, रिफ़ंड तो उसमें थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा देना, है ना। इस चीज़ को आप लोग समझ समझना, ठीक है। जो प्रॉब्लम है उसको आप कंसीडर करो और पहले ही जब आप कोशिश कर रहे हो तो इन वीडियो को देखो, ठीक है। पहले बना रखा है कि टीओसी की कंडीशंस क्या है, ठीक है, और कोशिश करो कि जो थर्ड पार्टी है उनसे बच के रहो थोड़ा सा, ठीक है, होशियारी से पैसे पे करो, ठीक है। और सवाल करने का, जैसे आप लोग मुझसे करते हो ना सवाल, वैसे ही सवाल करने का हिम्मत रखो, चाहे सामने कोई भी कितना बड़ा आदमी आप लोग के सामने या कितना बड़ा यूट्यूबर हो, कितना बड़ा भी मतलब आदमी हो, उससे सवाल करने का आप लोग वो हिम्मत रखो। ऐसा नहीं है कि कोई छोटा है तो उससे आप बहस करो, कोई बड़ा है तो आप लोग उससे बोलो ही मत।